जब तूटने लगे होसले तो बस ये याद रखना बिना मेहनत के हासिल तक तो ताज नहीं होते ढूंड लेना अपनी मंजिल को तुम अंधेरे में क्योंकि शुगुनु कभी रोसनी के महताज नहीं होते नमस्कार साथियों मैं राजकुमार आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने परिवार पीवियार स्टेडी में आज एक नई उम्मिद की एक नई बैच शुरू हो रही आप लोगों की मांग पर आज कुछ नया करेंगे हम लोग क्यों बजो बोल रहा हूं आप सुन रहे हो ना बिल्कुल सही सुन रहे हैं आप और यह पूरी बैच बिल्कुल फ्री यूटुब पर पढ़ाई जाएगी बस आप लोगों का हमें सपोर्ट और प्यार चाहिए बस आज मैं प्रॉमिस कर रहा हूं पहली बार और यह प्रॉ को डुक्षन करवाएंगे क्लास के जो भी सिलेबस है पाठह कर्म के बारे में उसके बाद फिर हम इसपर आपको वह पढाएंगे ठीक है पहले हम आपको आज पाठे करम दिखाएंगे सिले बस दिखाएंगे जो कि आपको इस क्रिन पर दिख राया ना भईया चलिए तो समझिए और सुनिए और पढ़िए पहला क्या है हाँ पहले हम आधा मिनट सिर्फ बच्चों के नाम बोलेंगे जो जुड़े हैं और उनसे एक ही गुजारिस होगी कि कलास को सेयर जरूर कर दें ये उनकी अपनी क्या है इमांदारी है प्रियंका यादो अफनेहा तिवारी विवेक पांडे राजा कुमार गोपाल भार्टी और मनीस अंसु और कौन जुड़ा भाई असनेहा पंडित रगुबीर सिंग मोनू अजय स्वातिविसकर्मा प्रियंका सालनी और भी बहुत से कंडिडेट जुड़े हुए हैं तो इसको आप बहुत आराम से पढ़ सकते हो बड़े प्यार से इसमें कोई प्रकार का टेंसन लेने वाली बात नहीं अच्छा आठ लेबल तक ही लगभग ये पूरा मैत का सिलेबस है हमें जहां तक लगता आठ के ऊपर कुछ है नहीं इसमें लेकिन जिन लोगों ने जिन छा इन साट में गड़बड हो गया जो बलेक दिख रहा बगल में वाकि ठीक है तो पहला आपके इस क्रिन पर जो दिख रहा है उसमें आप सभी को क्लियर आ रहा कि नहीं पहले यह बताओ क्लियर है ना भया पहला चैप्टर आज आपका है जो आप इस्क्रिन पर देख रहे हो पहले हम आपको आज पढ़ने करम बताएंगे सिले बस क्योंकि हमें यह तो मालूम होना चाहिए पढ़ना क्या है ना तो पहला चैप्टर है संख्या तथा संख्यांक का बोध इसका हम आपको थोड़ा सारांस बताएंगे ऐसा नहीं है कि सिले बस तो हमारे किताब में भी है तो हम काय तुमारा देखें फाल तू टाइम बेस्ट है जैन का समझिद ना उट चैप्टर है आपका तो इसमें क्याक्या पढढ़ेंगे हम पहले चैप्टर में हम लोग सब्सक्राइब है यहांपके समझना है पहला अध्याय में क्या-क्या पढ़ेंगे समझे ना अभी मैंने आपको दिखाया था ना क्या-क्या था इसमें देखे हो ना क्या-क्या था कि संख्या के बारे में ना तो संख्या क्या है इसकी परिभासा पढ़ेंगे संख्या किसे कहते हैं यह सब पढ़ेंगे और संख्या क्या है उसमें क्या पढ़ेंगे सबसे पहले में ये चीज पढ़ेंगे आपको बहुत ही डीटियल में मैं बताँगा बिस्तार्थ एक्दम संख्या क्या में मुखरूप से अगर हम बात करें तो वास्तविक संख्या और कलपनिक संख्या है न he क्या पढ़ोगे आप पढ़ोगे वास्तविक संख्या वास्तविक संख्या यानि रियल नंबर और काल्पनिक संख्या आज मैं पढ़ा नहीं रहा हूं काल्पनिक संख्या यानि इमेजनरी नंबर फिर इसके आप टाइप पढ़ेंगे जैसे आपको पढ़ाया जाएगा परम पड़ेगा और बिल्कुल फ्री बैच यूटूब पे चलेगी लेकिन आपका विश्वास और प्यार और सपोर्ट चाहिए आप लोग कलास को रेगुलर देखोगे किसी दिन कोई मिस नहीं होगा जो एक दिन गायब होगा उसे एकदम से गायब कर दिया जाएगा इसलिए कला करवा रहे हैं आज की पहले चैप्टर में आप क्या-क्या पढ़ेंगे यार है न एकदम मोटिबेट है न चलो देखो और क्या पढ़ेंगे अस्थानियमान में जैसे अगर मैंने कहा इसमें दो का स्थानियमान क्या होगा भई पताओ जल्दी से पूरी तरह से आप लोगो बिल्कुल बहुत अच्छे हैं बस आप ही लोगों की तो कमी थी है न चलिए तेरा साथ है तो मुझे क्या कमी है और अंधेरों से तो रोसनी नहीं मिलती यहां लाइट जलानी पड़ी है इसका अस्थानियमान कितना होगा दोसों यह आपका था पहला चैप्टर का इंट्र हुआ कि यह रोमन नंबर में संख्या 50 को कैसे लिखेंगे बताओ अगर हम संख्या 5 बोलें तो पांच को रोमन में हम भी लिखते हैं वह से 50 को कैसे लिखेंगे यह सब हम पढ़ेंगे पहले अध्याय में पढ़ेंगे हां चलिए आगे बढ़िए आगे बढ़ते हैं समझत लेतेले चलिए आमहों यह पालो चैप्टर में इतना कुछ पढ़ेंगे दूसरे चैप्टर में क्या पढ़ेंगे आपके सामने इस्क्रिन पर अ कि दिखह रहना इस्क्रिंद पर 50 को यल से truth करते हैं अंसार है क्या कैप्टल यल क्या है है टेप्टला ल तो दूसरे चैप्टर में जो भी है भाई कुछ नहीं है फूसरे चैप्टर में कुछ है नी जाधा अधीट गूडा क्या होता है रूटा की संकल्पना हम पढ़ेंगे मृल्टैपल कैसे करते हैं अच्छ दो अंक का एक अंक का यह सब हम लोग पढ़ेंगे किसमें और गये दूसरे चैप्तर में पढ़ेंगे, ठीक है?? क्लियर है है आप आप लोग समझत रहे हो किद अच्छा एक भात बताईए इसमें आप लोगो का समस्टर का ईक्जाम कप से है, कोई जानता है पर्थम समेश्टर का परिक्षा कब से है कुछ नहीं पता ना अध्धाय दूसरे में क्या पढ़ेंगे हम लोग गुड़ा पढ़ेंगे अब इसके बारे में समझिए जैसे अगर मैं ऐसे जोड़ा तो कितना आएगा बताओ है कितना आएगा जोड़के देखो दो चार दोच्षे दो आर्ण 209 कितना आएगा इस हूँ है हमने ब्सक्राइब को कितनी बार जोड़ा भी या कितनी बार जोड़ा बाभू पांच वावनके इस एक मिनट भॉई डिश्टर्ब ना कर यार कि अisions प्सक्राइब जोड़ा पांच भार तो चाहे तो हम इसे ओ दो गुरे पांच लिखतें तब भी और यह यह जोड़ना है न उसी के चाच्चा है गुड़ा तो यानी जो जोड़ने का नियम है उसी के अप्ग्रेड फार्म को गुड़ा कहते हैं ऐसे कह सकते हैं कोई भी गिंती अगर हम 18 बार जोड़ रहें हैं तो उसे चाहें अठारा से गुड़ा कर दें तो भी उतने या फिर दो में पांच का गुड़ा करते मतलब क्यों कि वह भी सबुल रहा हूं ना यहीं होगा ना दूसरे चैप्टर में आपको सिर्फ और सिर्फ गुड़ा भाग पढ़ना जैसे अगर मैं आप से पूच्छों कि भाइया तीन का भाग करेंगे अब इसमें तो कितना आए दूसरे चैप्टर में गुड़ा पढ़ेंगे आसान है कि नहीं पाइले चैप्टर में संख्या के बारे में पढ़ेंगे दूसरे चैप्टर में गुड़ा पढ़ेंगे आज हम आपको पूरे सिलेबस के बारे में इंट्रोड्यूस करवा देंगे उसके बाद कल से हम लोग आगे विंदास चलेंगे फटा-फट गर्ल गलक्सी यह क्लास डेली रात के दस बजे लाइब होगी नहीं वैसे सब्ता में तीन दिन होगी पक्का डेली तो नहीं हो पाएगी क्योंकि बहुत सारा सीडूल बिजी रहता है तो तीन दिन सही रहेगा ना अब और समेष्टर वाले भी रोएंगे ना वी साथ साथ में कहाँए मेरा भी पढ़ाओ ना तो तीन दिन सही रहेगा बहुत कम है सिले बस एक महीनम खतम हो जाएगा अगर तीने दिन पढ़ोगे तब भी एक ड़्याड महीनम कहतम हो जाएगा छु मुब माद्यावना अग्ला अध्याएफ है अध्या तीस्रा जो है उसका नामmpfen संकल्पना गढिती इसक्रीन पर आपको दिख रहाक नीगी पहले मुझे यह मुझे क्रें एक शुरत एक को कुछ दिखाया है कि आ यह क्लियर दिख रहा है कि ये और बड़ा करूं तो पिकलीर, तो बोलो है येजिए दिक रही हो अग्छले में क्या प्ड़ेंगे हम भी न पड़ेंगे फ्रेक्शन पड़ेंगे जैसे यहां पर देखिए मैंने दिया कि 3 बटा पांच और 4 बटा साथ साथ और मैंने दिया कि भहिया हो बाबु हो चार बटा सीन और इन दोनों में कौन बढ़ा हैं, कौन बढ़ा इनमें, अनमोल सिंह रहा थोड़, बताओ, बताओ, फटाओ, पटाओ, इन दोन में कौन बढ़ा है, इनमें कौन बढ़ा है, यह पढ़ेंगे, इसकी अलामा भिन वाले चैप्टर में हम लोग यह भी पढ़ेंगे, इनका योग बताईए यह भी पढ़ेंगे यह भी पढ़ेंगे यह क्या पढ़ेंगे हम लोग तीसरे अध्याय में पढ़ेंगे बिन्नों का जोड़ना तीन पदों वाली बिन्नों का जोड़ना इन दोनों में कौन बढ़ा है इन दोनों में कौन बढ़ा यह भी पढ़ेंगे यानि इसमें क्या पढ़ेंगे हम लोग कि इन्यक के बारे में सारी कहानई हम लोगों को पढ़ना है कि मैंना तीसरा अध्य highest-ղिया बताव आज आध्या है आसान है कि नहीं आशा ना बै तो हम आज क्या पड़ रहें अभीजिवे समझ पढ़ना क्या है जो कि जब हम पहली क्लास कोई भी चीज शुरू करते हैं तो पहले हमें ये तो पता हो करना क्या है थोड़ी डारेटagar करें जी फट पढ़ने की उसी में बोलते हैं जो मैं भिन्द के बारे में थोड़ा पढ़ा भी देता हूं आप मुझे यह बता हूं कि अब फटाफट क्या आप लोग कि प्रॉपर फ्रेक्शन का कोई एक्जामपल बता सकते हो आपकी नहीं पहले यह बताओ जल्दी बताइए क्या बताना है कि प्रॉपर फ्रेक्शन का कोई एक्जामपल पुचित भिन जिसे बोलते हैं प्रॉपर फ्रेक्शन हूं असाहाना परविन ठीक है अच्छाबी गुपता बीजय संकर बर्मा ठीक है देखिए यह फ्रेक्शन है भईया का यह भिन है उपर जो होता इसको अंस बोलते हैं निच्चे जो होता इसको हर बोलते हैं इंगलिस में इसको numerator बोलते हैं, क्या बोलते हैं, numerator बोलते हैं, इसको denominator बोलते हैं, क्या बोलते हैं, denominator बोलते हैं, अनुचित भिन्न होती है इंप्रॉपर फ्रेक्शन का लाती है लेकिन इसका उल्टा जिस भिन्न का अंस छुट्टा हो छुट्टा नहीं छोट्टा इसमाल और हर बड़ा हो वह उचित फ्रेक्शन का लाती है प्रॉपर फ्रेक्शन का लाती है कहने का मतलब जिसको और कुछ करने की जरूरत ना पड़े तो जब हर छोटा होता ना तो फिर मिस्र फ्रेक्शन हो जाती है उचित नहीं रा जाती है जैसे इसमें एक्जामपल यह भाई लीप दो इसे ऐसे ठीक है एक्जामपल जैसे देखो तीन बटा साथ नो बटा बारा आठ बटा नो यह तीनों क्या ह यह उचित बिन्न है क्या है उचित बिन्न है प्राकेस यादो भाई समझ में आ रहा कुछ कुछ समझ में आ रहा ना बाबुआ हम अब को आरा समझ में आगे बढ़ा जाए फिर चलिए हमारी पूरी कोशिस है कि आपको यूपी बीटी सी का पूरा फ्री में मैथमेटिक्स पढ़ाया जाए यूटूब पे साब कंपलीट लेकिन आप लोग क्लास को लाइक सेर करिए बस अपने दोस्तों को बताए विश्वास बनाए ये रेगुलर पढ़ाएंगे आपको और सब्ता में तीन दिन ये कलास चलेगी हमारी यही कोशिस होगी ठीक है समझ रहे ना तो तीन दिन सही रहेगा या फिर रोज रोज चलेगा तो फिर अगली नहीं चल पाएगी तो चलो सब्ता में तीन दिन मंडे ट्यूजडे बेड़नस डे यानि सो मौर मंगलवार और बुधवार तीन दिन हम आपको यह कलास रेगुलर रात के नो बज़े इस रिफ्रेक्शन भी इसमें पढ़ेंगे इंप अब हाक पर अपढ़ेंगे प्राफार पढ़ेंगे बाव हासारी चीज Do you Sound आपि पढ़ानी रहा हूं अभी में सिलेबत दिखा रहा हूं अभी यह डेमोऔ दिखा रहा हूं अभे ट्रेलर रहे है मूवगी नहीं सुरू हुई मूवगी सुरू होगी मंडे को कि यह तीसरा द्याए बॉई चौ। द्ध nasılético संक्या कि अधारण निका की फोर में क्या पढ़ेंगे हम लोग अधारण कि ऑच्छा में आपको जूम करके दिखाउगे बढ़ा कि वैज घंटर में लोग क्या पढ़ेंगे उठामलो संख्या की अधारणा कि अत विक अने चौथा कृम हाँ तो यह अध्याय learners है कि यहा समझना है कि है अध्याय 4 में क्या पढेंगे भर सामलो पढ़ेंगे दस आम लो भाומ कि करेल यह मिनट मुझे open करने था कितभी यह में देखने दो भाई आयां का पढेंगे दो मुझ नं Уidya कि जादा कुछ नहीं है कि भीन वाले में और एक जीज मां बताया नहीं लिम्न में हम लोग भिन्न में छोटी बड़ी भिन्न भी छाटेंगे, भिन्न का LCMHC अब भी निकालेंगे, छाटने का मतलब दूलना नहीं, सेलेक्ट करना, अलग-अलग, ठीक है, चलिए, आगे क्या बात कर रहे हैं, दस हमलो, जैसे मैं एक छोटा सा अगर आपके पास में सवाल रखता हूँ, आप मुझे यह बताईए, इसका आंसर कितना आएगा, कोई बताईगा मुझे, कोई ऐसा बुद्ध जीवी है, जो इसका आंसर दे सके, बताईए, बताऊ कितना आएगा, इनका आंसर कितना आएगा, यह सब हम लोग पढ़ेंगे किसमें, किसमें पढ़ेंगे, यह सब हम लोग पढ़ेंगे चोथे चप्टर में, तत्तबीर सिंग, calculation करने के लिए, बाबु रात के नो बजे वाली class देखिए, रात के नो बजे वाली class regular देखिए, के PBR study app, डाउनलोड करके आप लोग इन सबी course को बड़े सांदार तरीके से पढ़ सकते हैं, पीवियार स्टड़ी एप ठीक है पले इस्टोर पे उपलब देवाई इंस्टाल कर लो जाके तो इसमें क्या-क्या पढ़ेंगे और दस हम लोग क्या धारड़ा दस हम लोग का गुड़ा पढ़ेंगे यह सब पढ़ेंगे किसमें चौत्य अध्याय में समझ गया अप लोग हम आपको आदद दीखा रहें सिलेबस कि क्या-क्या पढ़ना है । वह हम आपको दिखा रहें है तो पकशमय अध्या में देख लिजी आपको ये पता हो कि हम लोग पढ़ेंगे क्या ठीक है ये सब आपको मालूम रहना चाहिए कि हम लोग आखिर क्या-क्या पढ़ने वाले हैं कि वंच मॉ जब देखो आपवर्तक यानि भीभाजक आपवर्थ यानि गुडज हम biz अ पड़ेंगे कि समयारें में पड़ेंगे यानि कुल मिला पढ़ेंगे ठीक है यहां तक मैं मिटा देता हूं कि अध्या पचम । में क्या पढ़ेंगे लसी मचिए पढ़ेंगे आप आप वर्तक जालते कि कोई बताएगा मुझे मैं एक क्वेश्टन देता हूं ज्हान देना मुझे बताना अप से कुईस्टarnaश से ने दिया सुरूंस बारा सु 12 कोई बतायेका मुझे कर अ मुझे को बीन इसके बताई इसके या फैक्टर आप लिखो गये और वathan इसको कर सके हैं किमेंखocur Lectra कि सब्सक्राइब अम लोग क्या पड़ेंगे अपर असकी है बहुत बढ़ा है नाम इंका मिस्स स्लिनियस प्लेट फाम मुझे इंगलिस पढ़ना आता नहीं पढ़ने रहां बैजिती हो जाएगी कहीं तो यह इसके अपवर्तक हो जाएंगे सभी यह क्या है अपवर्तक है मुझे रहां न अब है और क्या पढ़ेंगे इसमें अपवर्त भी पढ़ेंगे गुढ़ज पूर जानते हो तो यांद्यों ध् orange फिर को ते को यह क्या है यह अपवर्तत अपोर्त तक अपूर तक को मतलब यह है यह 12 का गुड़ज 12 12 24 ते आई 36 12 24 तालीस यह क्या है गुड़ज है गुड़ज मिंस मल्टिपल कि आज मुझे लग रहा सिलेबस ज्यादा लोग नहीं देखेंगे बढ़ाएंगे तभी लोग देखेंगे सिलेबस में मज़ा नहीं आरी लोगों को समझ रहे हो कि नहीं तो यह सब हम लोग क्या पढ़ेंगे पाचमे अध्याय में पढ़ेंगे जब हम अध्याय पढ़ाएंगे तो पूरी कहानी बिस्तार से बताएंगे पूरा गोल के पिला देंगे पंजीवनी की तरह कलास है यह बहुत मज़िदार होने वाली है यह अगला देखे च्छाटा चैप्टर में कहा कहता है लेकिन आप सुबा फोन करो ठीक है आप लगातार कॉल कर आपको कुछ समझना चाहिए ना कि अगर अगला नहीं उठा रहा है तो लगातार नहीं करना चाहिए ठीक है हां तो ठीक है अब लेबल मतलब वाट्स अब 24 आवर आप मेसेज करिए ठीक है यह भाइस आप साथ बार कर रहे हैं लगातार रात में पता एक फोन नहीं उठता है हमारा मोबाइल अपना खराब हो गया ठीक हो था यह आप ही लोगों के काम के लिए यूज होने वाला फोन तो अगले में क्या पढ़ेंगे हम लोग भाज्य तथा अभाज्य संख्याओं का अर्थ एवं लगुत्तम समापवर्थ तथा मात्तम समापवर्थ कुल मिला करके पच्वा और छट्वा चैप्टर दोनों LCM HCF पर ही आधारी थे दोनों चैप्टर इसमें दोनों में वही स संख्याइं का लाती है ठीक है अधार चैप्टर जो सारे समात्त हो जाएंगे न वो दो महीने में कम से कम बस बहुत डीटील में पढ़ोगे दो महीना में नहीं तो एक महीना मखताम हो जाएगा अचा मुझे एक बात बताओ आप लोग अधार संख्या के कोई तीन इक पढ़ें तोक्तमे में क्या पढ़ेंगे पर्सेंटेज पढ़ेंगे भाजजर संख्या तो बहुत आसान है थी ऐस तो फॉच ठीक है आप एक ज्ञynnपल बदाओ मैं पूछ रहा हूं जैसे मैंने दिया 15 है दो कि तो 15 भाजजर संख्या है कि आध्य संख्या है हम अभी अध्याच्छे के बारें बात कर रहें अध्याच पांच तक पहुंच चुके हैं पंदरा भाज्य है किया भाज्य है बताईए फटाफट समझ रहों ने आप लोग चलें चलो ठीक है तो पच्व में क्या पढ़ेंगे हम लोग असले भाज्य है यानि की लगउतं समा पढ़ेंगे या पढ़ेंगे सक्वा चैप्लश के बारे में सविक्षे के बारे में घ्ड़ा मैं आपको लिए देता हूं कि आज हम आपको सिलेबस के बारे में थोड़ा परिशे करेंरें नहीं फिसले अगली कलास से पढ़ाएंगे मंड़े से ठीक है तो सा नगsta सबसे पहले अगर भाज बसक्राइब लीडले avaernen चार रा दो चार इक भाजिय संख्या क्यूं танे कि मैं यह भाज्य संख्या इसलिए है क्योंकि जो चार है वो वन से भी पूरी तरह से भी भाज्य है दो से भी है और चार से भी है लेकिन दो एक अभाज्य संख्या है क्यों क्योंकि दो एक से सेकम प्रड़ोंटलेटली डिवाइड दो से इसके हिए इसके अलामा और किसी संक्या से गभड नहीं है इसलिए क्या है said 스फ लिए अभाज संक्या प्राइम नंबर को कि अधिश्के कि अनम प्राइम नंबर क्या हैbel D bis इसलिए यह अभाज संख्या आइप राइम नंबर है तो इस बोल रहा हूं ना यह क्या बई प्राइम नंबर है तो समझ गया यानि वह संख्या जिसके कम से कम बेटरी गई क्या जल रहा है नहीं न वह संख्या जिसके कम से कम जिसके कम से कम तीन गुड़ा प्लब फैक्टर हों कम से कम तीन एक खुद वह संख्या होगी एक वन होगी और एक कोई और वह क्या होगी बाच्चे होगी पाइब पढ़ाई कर लो पहले पढ़ाई कर लो अच्छा एक और बताओ एक और बताओ आप समझ गए ना तो यह क्या संख्या 33 भाज्य है कि अभाज्य है यह बताओ फिर आगे बढ़ें फटाफट चलो हम लोग चप्टर तक पहुंच चुके हैं चप्टर तक आपका परिच्छे करवा चुके हैं यह क्या है वन से कंप्लिट कटेगी तीन से कटेगी ग्यारा से कटेगी 33 से कटेगी हमन्सिंग का यह कला डेली चलेगी आए मन्डे त्यूजड बेडिनस डे सब्ता में तीन दिन चलेगी राट 10 बज़े क्या कि सब्ता में तीन दिन राट 10 बज़े चलेगी है तामे तीन दिन चलेगी बाभ टीक है तीन दिन प्र conversion ओपू Register परिचय करवाद रहें थोड़ा-थोड़ा हलका-हलका फिर जब रेगुलर क्लास में आप लोग आओगे ना अगली क्लास से पूरा डीटील में पूरा फुल मिलेगा न परतिसत में क्या पढ़ेंगे सबसे पहले हम पढ़ेंगे परतिसत का मान निकालना जैसे कहीं दिया 18% क कमान बताओ तो क्या होगा पता है आपको आइसे निकालते हैं पर्पेंटेज का चीन हटाएंगे 18 बटा सो यह अंसर आता है इसे चाहें तो काट लेंगे हम लोग 2-9 18 और यह 50 यह 18% कमान है अगर कहेंगे कि 2 बटा 5 को परतिसत में बदलो दो बटा 5 को क्या करो पर्सेंट आएगा ऑल यह समझत डाएंक नहीं समझ रहें सकताउस का टाइम रात के दस बजेंट अबन्डे यह घिटावार मंगलवार बुद्वार तीन दिन यह क्लास चलेगी चलेगी अगले तीन देन आपका दूसरा संवेश्टर चले लेकिन अगले तीन दिन दूसरा समेश्टर चलेगा ठीक है और इसकी रिबीजन भी हम दिन में करवा देंगे रिबीजन भी दिन में करवा देंगे नेहा यादो बहुत अच्छे नेहा जी कमेंट आपका आरा ठीक है तो यह तो हो गया परफेंटेज का मान और परफेंटेज इसमें बदलना यह बताओ अगर कोई बचवा है 500 नंबर मेंसे क्या है कि 500 मांग्स है जिसमें ते 360 मांग्स प्राप्त करता है वो कितने पर्संट नंबर पाया है कैसे निकालेंगे जानते हो कोई भी इस्टूटेंट 500 के पुडांक से अगर 360 नंबर पाता है तो वो कितने नंबर हासिल कर रहा परसेंटेज में कैसे बताएंगे कि भई 80% पाया है जानते हो करना पुडांक 500 है मैक्सिमम मार्क 500 है एंड अप्टेंड मार्क से 360 ऐसी तिती में क्या करते न भाई जितना नंबर मिला होता है उसको 100 से गुडा कर देते हैं और पूरे पुडांक से भाग दे देते हैं यह तरीका होता है परसेंटेज में बदलने का आप डंके की चोप पे बता सकते हो इन दो जीरों को दो जीरों से काड़ दो पांच से इनको काड़ दो अब 5-35 अब पांदुना 10 क्या कहोगे 72 परसेंट क्या कहोगे बहुत अच्छे बरी गुड तो सभी समझ रहे हो ना यह साथवे चैप्टर का इंट्रोडक्शन है साथवे चैप्टर में हम लोग यही सब पढ़ेंगे और पूरा डीटियल में पढ़ेंगे आज सिर्फ आपको इंट्रोड्यूस करवा रहा हूं थोड़ा थोड़ा कि हम लोग पढ़ेंगे क्या आखिर सीखेंगे क्या ठीक है यह सिलेबस है असनी किया टाइम बेस्ट हो रहा है यहां पर आपको थोड़ थोड़ा अभी इनका स्वाद चखा रहे हैं कि कैसे पढ़ेंगे कितना मज़ा आएगा यह सब चीज जिससे आपको बोरिंग न लगे कि हाँ इसमें बोरिंग लगेगा बहुत मज़ा आएगी बोरिंग नहीं लगेगा आप यह समझे लो ना यह मैथमेटिक्स बहुत आसा कि पड़ा लबली लबली फ्रेंड है बस इससे थोड़ी सी मुहब्बत कर लो बस इतना तुम उससे करते हो न अपनी वाली से उससे थोड़ा सा मतलब थोड़ा सा कर लो बस हलका से यह दोड़ के आएगी मैथ वह आये या ना यह लेकिन मैथ आएगी चलो समझ में न आप क्या करेंगे आठमा चैप्टर देको अरह WA चैप्टर क्या है वह थोड़ा सा रूकना आठमा दिखाता हूं अगली दिखा due to क्यों अ आठमा चैटर देखिए लुए आठमा है आवरगी करीद आकणों का पिक्टोग्राप बार ग्राफ यह अठमा चैप्टर थोड़ा लफळा वाला है कि लफड़ावाला मतलब समझ रहे हो इसमें यह सब करना पड़ेगा का ऐसे दंड गराफ यह सब बनाना पड़ेगा इसे देखे होग नहीं यह मुश्किल नहीं यह भी आसान है ऐसे इदर लिखेंगे 50 40 30 यहां लिखेंगे 22 गाय गोरू बैल है यह गराफ वाला इसमें पड आज तो हम सिर्फ इंट्रोड़क्शन कर वारें इस विए सब चीज हम पढ़ेंगे किसमें आथमा चैप्टर में पढ़ेंगे हां आए आथमा चैप्टर थोड़ा सा कठीन होगा मैं यह नहीं बोल रहा हो कि बहुत कठीन है लेकिन ठोड़ा कठीन होगा तो यहां आप लोग कि नहीं आठ चैप्टर तक नौ चैप्टर में आ जाओ बहुत आसान है यह सब बहुत आसान है कि नौ चैप्टर दिखाओ भई अजाती और बीजाती यह बीजगनती यह बंजको का बोदर यह तो हमारा फैबरीट है बहुत हमज़िदार है हिए सजाती यह भीजाति है हो तनि यह के जाति कि गल्प्रेंड बाफ्रेंड लें तो साधी हो जाती Михीं अगर अलग अलग जाती में हो गई तो वहां भारत थे कम नहीं होता है और कहीं अगर अलग अलग समुदाय में हो गई तो फिर रामायड भी दोहरा दी जाती है समझे रहो तो कुछ ऐसे ही होगा इसमें सजातिय बिजातिय में यही सब पढ़ना इसमें जैसे पुछ एकजांपल मैं बताई देता हूं कुछ इकजांपल बता देता हूं समझिए था है यह क्लास मंडे ट्यूजडे बिड्नेश दे तीन दिन चलेगी तो हम वार मंगलवार बुद्वार राद दस बज़े से और हाँ जिनको डेली पढ़ना है न वो PBR study app में इस course को जोईन कर सकते हैं डेली पढ़ सकते हैं और तीन बार पढ़ सकते हैं सुबा साम दोपार में तीन बार PBR study app में ठीक है चलिए इसका थोड़ा introduction करवा देते हैं सजातिय बिजातिय एक्चुली इसे इंगलिस में बोलते हैं like and unlike terms इंगलिस में क्या बोलते हैं सजातिय बिजातिय को like and unlike terms बोलते हैं इसमें थोड़ा example समझो जैसे अगर मैंने लिखा 3x का square और ये 5x का square और ये 7x का square तो ये क्या है जो भी है इन कोई साइड में रहने दो ये 5x है ये 9x गहात 3 है ये 7x गहात 5 है ये भईया तीनो सजातिय बद हैं बाबू क्या है ये सजातिय बद है और ये क्या है बिजातिय पद हैं ये सजातिय नहीं है अब बिजातिय कैसे लिखेंगे अब आप कहोगे किसे समझेंगे कैसे सजातिय बिजातिय का होता है कैसे समझेंगे सजातिय बिजातिय का है ना पताएं सुनो कि दो चीज देखना है नंबर एक चर समान होना चाहिए यानि वरियाबल जो है वो इक्वल होने चाहिए सभी में और नंबर दो घात बराबर होना चाहिए उनकी जो पावर है कि दो ही चीज अगर एक जैसी है तो यह सजातिय पत होते हैं कि समझ रहे ना ऐसे समझ लो जैसे हम लोग में क्या होता है हम लोग इंडिया के ही हैं सभी अधिकार यूपी वाले होते कुछ बिहार वाले भी है वहर जगा वही है लोगों के साधी विया आउतत का देखते है है अगर ठाकूर में अहीर में बरमण में यह होता नहीं है उसकी अलावा फिर प्र उसमें गोत्रोत्र पता नहीं क्या मिलाते हैं वो तो पंडित लोग जाने मुझे नहीं पता है हैं पहुंता नहीं है लेकिन एक चीज में नहीं बताया वह क्या क्या है जाती के पहले धर्म देखा जाता Clear ऐन जाए बहूद ऑधर ले तब फिर आगे कहानी और आगे बढ़ती है तो ऐसे इंद में मानलो दो चीज होती है यह धर्म मानलो इसे जाती मानलो आप कोगे कुछ लोग कि यह सब कहें बता रहे हो कलास में जाती धर्म वाली बात वहीं पुरदेश में महाल है पिछले 3-4-5 साल से यह चीजें आपको ज है आद समझ भी जाओगे कि इसमें यक्स है इसमें भी एक्स है इसमें भी एक्स है यानि पहली तर्ज पे यह पास है जो चर है वो सब में एक समान है ठीक है इसमें भी एक्स है इसमें भी एक्स है इसमें भी एक्स है यानि पहली तर्ज पे यह भी पास है इसका मतलब यह सब्सक्राइब सब्सक्राइब करें तो इसमें दो घात है इसमें दो है इसमें दो है यह घात में भी पास है कि इसमें एक घात है कुछ नहीं होता इसमें तीन है इसमें पांच है इसमें घाते समान है पाते समान है नहीं नहीं यह इसी मिमार खा गया घाते समान नहीं है इसलिए यह क्या भी जाती पद नहीं है क्योंकि इनकी घाते अलग अलग है जैसे मैंने अभी जाती धरम वाला बता है उस तरह से एक चीज़ा और देखा जाता है लेवल भी बराबर होना चाहिए ऐसा नहीं कोई भिखारी लड़का किसी दनवान लड़की घर साधी कर लेगा नहीं वो उसको देखेगी नहीं तो घात मतलब वहां पावर बराबर होना चाहिए ऐसा नहीं मुक्य मंत्री जी की साधी हो जाएगी फलाने ठेला वाले घरे नहीं होगी यहोगी नहीं होगी नहीं कभी नहीं होगी बहुत ज़्यादा लेकिन आज कल होता कहा है प्यार करने के पहले भी लोग टटोलते हैं क्या-क इसकी आवकात कितनी हैं ना वोता है ना यह तो यह सारी चीजें यहाँ पर हम लोग सीखेंगे बहुत मज़दार कलास होगी बावी स्टोरी के साध पढ़ाएंगे इसको आपी लोगों पढ़ो होगे रेगुलर तब इसके अलामा अगर इसमें यक्स के अलामा वाई-जेट कुछ और हो जाए और इसमें ना रहे तो भी बिजाती हो सकता है वो सारी कंडिशन हम पढ़ेंगे जब रेगुलर क्लास में चलेंगे नव नमबर अध्याय था अध्याय में बढ़ते हैं आगे क्या पढ़ेंगे मैं बार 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 बता रहा हूं आज हम आपको सिलेबस से परिचे करवा रहे हैं कि हम लोग सिलेबस में पढ़ेंगे क्या वो चीजे यहां पर हम आपको दिखा रहे हैं उसके बाद में क्या होगा आगे वह आप जानोगे झाल है है जहिँ आपको से परिचे कर रहें त्रबहर क्या है ये पकीन का है के समध्या दिखा वाई छो कि आपंए द्याद्या देखो कि अरे 50 मात छचा बढ़ा मझेदार है चत रसमा तो बहुत मज़दार है बाई क्या है तल खंड बिंदु रेखा वक्र रेखा खंड किरण कोपड़ी की जितेनी नास है ना सारी गरम हो जाएगी इस चैप्टर में मतलब कहा है तो पूरा-पूरा खोपड़ी गरम हो जाएगी इस कलास में जोब बच्वपन से बचा बचा कर रख्यों कहीं लगाए नहीं हो नुय वह लगानीं फढ़ेगी तल ंखंड ब्रित रेखा डरना नहीं कि बबहुत णवांग लगेगा नहीं हमोग कम चोडी में लगाते ना पढ़ना न पढ़े काम न करना पढ़े उससे थोड़ा और कमी लगेगा इसमें क्या पढ़ेंगे तल कि विंदू तल खंड वक्र रेखा खंड कुछ बता देता हूं देखाओगी सब का हो रहा है रेखा खंड आप जानते हो क्या है रेखा खंड जिसे लाइन सेग्मेंट बोलते हैं इसे अगर लिखे तो ऐसे लिख सकते हैं रेखा धन खंड खंड का मतलब होता भाग चुकड़ा आपने सुना होगा ना भूखंड सुना ना कहीं तो एक्चुली यहां पर हमें समझने वाली कुछ बातें उसे समझते चलिए नेचे नंबर दिया गया आप लोग नंबर पर कांटेक्ट करें बाबू ठीक है अगर कुछ भी जानना है जो लोग कमेंट के पीछे पढ़ें नंबर पर कंटक्ट करें ने इसे ईगर नसे का नाम अगर यही सब्सक्राण काट के लें कंग दो कर अधे इजो बीच का लिए टुकरणा निकलेंगा न कैडें कैसा नहीं रेहना को रेंखांड कायते हैं अहुद अचperson रूसरी बंडू क्या होती है बिंदू मतलब एक ऐसी आकरती एक आएसा छित्व जिसकी ना लंबाई होती है न मुटाई होती है वह बिंदु कंस भर लाती चिसकी कोई लंबाई चाहता है नहीं न कि एक आप कहें जो शीनतील को पैंसिल को कि करते हैं इस साब पेज पर ऐसे टिक करने पर बनी संदचना् बिंदू का लाती है तुछ है न का यायकरती ही बहुत है न बधेंगे किरण मतलब जानते है यो और किरण में अंतर होता है किरण मतलब है यो और टाइप का कि यह सब हम बहुत ही अच्छी तरीके से आपको बढ़ाएंगे जब आप लोग इसे पढ़ेंगे मंडे से ठीक है कि अगला पट्री परकार की सहायता से कौन बनाना अब मेरी सकल मत देखो तुम केवल इसी को देखो कि क्या नमबर इकाय में क्या पढ़ेंगे हम लोग पट्री करकार की सहायता से कोण बनाना सीखैंगे क्या सीखेंगे बाबुआ भाया पट्री परकार की सहायता बहुत अच्छा बेरी गुड नकल के लिए भी अकल लगानी पड़ती है यह मेरी थोड़ी आदत खराब है जो बाबू बच्चा बोल देता हूं कुछ लोग नराज भी हो जाते हैं इनके चाच्चा के बराबर हैं हम बाबू को बच्चा बोल रहे हैं अगले में हम लोग पढ़ेंगे कॉण के परकार वारा नूमबर में नइशन क्यून क्यूं अधिक कोण अधिक क्यून में है इसाब पढ़ेंगे हम लोग बारा नेंबर चैप्टर में यहां पर तोड़ा सब्समझ न grammar बावु आप बहुत परिसान ना हो PBR study app डाउनलोड करिए और जाकर के जीरो लेबल मैथ का कोर्स आजी इन्रोल करिए आपकी सारी मुसीबत दूर हो जाएगी ठीक है पले इस्टोर से आप PBR study app डाउनलोड करके आजी जुड़ जाएगे अगला 11 नंबर चैप्टर हो गया 12 नंबर मैं आप पढ़ोगे कोण के परकार में इसको तु अभी तुरंध बता देता हूं तो ostr बता देता हूं समझो हैं इसके टोब में मुख्य रूप से कौन कौन से कोंट होते हैं राधव नियून कोंड इनकों में सबकों में बहुत चंद मिनेटों में आपको बता रहा हूं यहीं तीनों बड़े खतरनाक होते हैं बाकी सब आसान है यह तीनों खतरनाक है कैसे तरह समझना यहांपर थोड़ा सा देखो भाई जो नियून कोण होता ना बाब वन डिग्री फिले करके 89 तक नियून कोण होता है यानि कोई भी कोण अगर एक अंस का है चाहे पांच अंस का है चाहे असी का है चाहे नमासी का है वो क्या है नियून कोण है लेकिन जीरो डिग्री का है तो उसे नियून कोण नह गया चाहिंब पहुंच गया को नहीं रहा जायगा ठाव बताओ अगनभे हो गया तो समकौण हो जाएगा वो फिर नहीं कुछ रह जायगा अधिकोण के सुर्वात कहां से होती भाई 91 से होती बाबू अधिक कोड और 91 से 179 तक ही रहता है बस कुछ लोग 180 के कोड़ को भी अधिक कोड़ बोल देते हैं वो चंद्रमा वाले गरा से आये उपर से गिरें एक 180 का कोड इस्टरेट अंगल का लाता है रीजु कोड का लाता आदिक कोड नहीं होता वो कुछ कोण अदूतिये होते हैं वो अपने माबाप के लाडले होते हैं उनके जैसा कोई और नहीं होता है उन लाडलों के बारे मैं बात करूँगा मैं बाद में पहले कामन के बारे में बात कर लो जैसे सुनने कोण सम कोण सम पूर्ण कोण रिजु कोण यह सब यह दूतिये होते हैं इनका दूसरा मान नहीं होता है यह सब क्या है अलग है इनके सारे हैं कटेगरी बहुत सारी यह सारी चीजे ब्रिहत कोण कहां से शुरू होता भई ब्रिहत कोण सुरू होता बाबु 181 से लेकर के 359 तक यह क्या है ब्रिहत कोण है याद रखना वह ब्रिहत कोण में नहीं आता है समझ में ना तो यह कोण वाली कहानी हम लोग पढ़ेंगे चैप्टर नंबर किस में चैप्टर नंबर 12 में ठीक है और जादा फिजादा आप लोग इस कलास को सेर करोगे भाई ऐसे मज़ा नहीं आएगी यार ऐसे बिल्कुल मज़ा नहीं आएगी दिल फटे वाला काम ना कर करो यार विल्कुल मज़ा नहीं आएगे अगर आप लोक शेयर नहीं करोगे तो कैसे पढ़ाएंगे एंगे अपको बिल्कुल फ्री पढ़ायेंगे पूरा समेस्टर पूरा स्ट अलेबरा सप्री पढ़ाएंगे लेकिन कम से कम बच्चे आने चाहीए ऐह जब लाइब चले तो कम से कम सव बच्चे होने क्वाइब निकाल करो लोग मिल्क पड़ो लोग इंडिया तभी तो बढ़ेगा अमेरिका कुछ लग मुझे गरी आएंगे कहें देश द्रोही यह काया इसा बोल रहा है वह यह बहुत सोचनिये बात है दुख की बात है जो मैंने कहा आप देखो गूगल से ले करके कि अगर तक बहुत से बड़े बड़े अमेरिका की कमपनिया जिनके सी ओ भारत वंसी है क्योंकि इस देश में टैलेंट की कदर नहीं होती है इस देश में सरकाई नौकरी वाले दमाच चाहिया किसी को इस तो तुमसे कोई मतलब नहीं है कि का यह कड़वी सच्चाई है कि इसलिए तुम्हारे हाथ में मोबाइल जो है ना उसमें का वर्टसप फेस्बुक ट्विटर इंस्टाग्राम गंटागराम जो भी है सब दूसरे देश का है हम लोग को क्या मिलता है कुछ नहीं तुमारी चाहिना की इस देश में केवल ए लेकिन यह चीज है आप लोगों को हम लोगों को बदलनी होगी तब यह बदलने वाला नहीं है यह सब बाते करेंगे आप लोग कहेंगे फालतू की बात कर गए बहुत इंप्वर्टेंट है दिल में रहती है हर समय लेकिन कहूं तो मैं किस से कहूं आपी लोग तो है ना इ कि बढ़ेंगे तिरभूज का पढ़ेंगे तिरभूज में सांतियों बहुत ही आसान है आप सबको पता है में बूर भालिस अब पढ़ना है पढ़ें जएक पर पंटर नहीं की पर निकाल लोगे और तिर्भूज के बारे में बस वही सारी चीज़े पढ़ेंगे जो भी कुश्चन है मैं एक बार आपको देख के बताई देता हूं कुछ तिर्भूज वाले में क्या-क्या पढ़ोगे बाई ट्रेंगल तेरा नंबर चैप्टर हैं ट्रेंगल है ना और परमिती वाले में थोड़ा सा हम लोग कोडिनेर्ट जमेट्री के बारे में पढ़ेंगे थोड़ा सा बूत हलका सा बस बहुत ज्यादा नहीं तिर्भूज का छेतरफल निकालना भी सीखेंगे जैसे कोई एक समदुबाव तिर्भूज की भूजाएं दी गई है तो उनका छेतरफल कैसे निकालते हैं यह सारी चीज़े भी हम लोग सीखेंगे ठीक है जैसे यह question मान लो दिया है यह मान लो 5 दिया है यह 4 दिया है यह 3 दिया है इनका छेतरफल कैसे निकालेंगे इनका सूत्र आपको बताएंगे पूरा concept बताएंगे यह सब सीखेंगे किसमें सीखेंगे लाइस्ट वाले चप्टर में उसके बाद परमिती के बारे में पढ़ेंगे परमिती में ज्यादा कुछ है नहीं थोड़ा सा पढ़ना इदम इच्चा वर्वस तो साथियों यह आपका सिलेबस खतम हो गया आप बड़े भागे साली हैं जो आपने पूरा सिलेबस देख लिय और मैं आपको पूरा सिलेबस एक बार फिर से दिखाना चाहता हूं एक नजर आप फिर से देख लीजिए चाहे स्क्रीन साट ले लीजिए मुझे मत देखिए देख लीजिए यह आपके अध्याय हैं पहले सुरू के चार अध्याय हैं इस ठीक है है अनिल बर्मा जी कह रह बहुत अच्छा आपके इतने मीठे मीठे कमेंटि के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद अध्यायाय है यह आपका क्या है पाठीकरम है जो आप स्क्रीन पर देख पा रहे हो यह आपका क्या है पाठीकरम है यह सिलेब बस यही पढ़ना है अगली कलास से मंडे से हम लोग इनको ताबल तोड़ आगे बढ़ाएंगे लेकिन आप लोग कितनी संख्या में आओगे मुझे यह बता दो कितने बच्चे आएंगे आप लोगों के साथ में कम से कम दो तीन लोग तो आओगे ना किया केले आओगे ठीक है यह पाठिकर हम आप देख लिए इसी 14 चैप्टर में हम लोग रुवाठाड पढ़ाई करेंगे दो दिन में एक चैप्टर खतम होगा एक म महीना में सब खतम हो जाएगा तीस क्लास चलनी चाहिए बस कितनी क्लास तीस क्लास है ठीक है दन जो चलते हैं फिर आज के लिए इतना ही अगर आपका कोई सवाल है तो आप कमेंट करके बताइए हाँ जो चात्र इसे रेगुलर डेली पढ़ना चाहते हैं दो दो तिन तिन वाजे से वाठ बॉद्वार तीन दिन पढ़ेंगे ठीक है कुछ भी पूछदे कमेंट करिएक कमेंट करिए कमेंट का जवाब तुरंट मिलेगा अगन परिक्षा को घृदा बहुँ前 कंष्ट मिनूग bursts गूरप आच समेश्टर वालों के एकजाम कब होंगे कुछ कहरा मार्च में होगा कोई कहरा फर्वोरी में होगा आपके कालेज में इन अपड़ेट चुना भई पेपर कहाँ सोगा यूपी का महा चुनाओ इतनी बड़ा चुनाओ मार्च में तो चुनाओ है एलेक्शन फर्स्ट बाकी जनता कौन बतल नहीं बंद करा जाए ठीक है आप लोग अपने बिचार बता देना बाद में बहुत भूत धन्यवाद फिर आज के लिए इतना ही बेस्ट आफ लग आप लोगों को हाई च्यालो